अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं से संबंधित ये वीडियो है तो इसमें हम सभी रेखाओं के बारे में चर्चा करेंगे और वो रेखाएँ जो हैं वो किन किन देशों के मध्य हैं में हैं और उससे कुछ इम्पोर्टेंट जो तथ्य निकल कर आते हैं उनके बारे में हम चर्चा करेंगे। तो इन अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं के बारे में जानने के लिए आपको वीडियो पूरा देखना है, कंटिन्यू। चलिए स्टार्ट करते हैं। रेखा का नाम, यानी सबसे पहले रेखा का नाम दिया है। क्या रेखा का नाम? डूरंड रेखा। ये डूरंड लाइन से बोलते हैं। ये किन देशों के मध्य में है? ये पाकिस्तान और अफगानिस्तान देशों के मध्य में है। और 1886 में सर मार्टिमर डूरंड द्वारा इसे निर्धारित किया गया था। एक बार फिर से देख लेते हैं। डूरंड रेखा है ये पाकिस्तान और अफगानिस्तान के मध्य में है। 1886 में सर मार्टिमर डूरंड द्वारा इसे निर्धारित किया गया। नेक्स्ट, दूसरी रेखा का नाम है मेक मोहन रेखा, मेक मोहन लाइन। ये भारत और चीन देशों के मध्य में है और 1120 किलोमीटर लंबी यह रेखा सर हेनरी मेक मोहन द्वारा निर्धारित की गई थी। यानी मेक मोहन रेखा जो है भारत और चीन के मध्य में है। इसकी लंबाई 1120 किलोमीटर है और इसकी जो निर्धारित इसको किया था हेनरी मेक मोहन ने किया था, इसीलिए इसका नाम मेक मोहन रेखा रखा गया। नेक्स्ट जो रेखा है वो है रेड क्लिफ लाइन, यानी रेड क्लिफ रेखा, और ये भारत और पाकिस्तान के मध्य में है। 1947 में भारत पाकिस्तान सीमा आयोग के अध्यक्ष सर साइरिल रेडक्लिफ द्वारा निर्धारित इस किया गया। तो रेड क्लिफ रेखा जो है वो भारत और पाकिस्तान के मध्य में है। 1947 में भारत और पाकिस्तान पर सीमा आयोग के अध्यक्ष सर साइरिल रेडक्लिफ द्वारा निर्धारित किया गया। नेक्स्ट रेखा का नाम सत्रहवीं समांतर रेखा, ये उत्तरी वियतनाम तथा दक्षिणी वियतनाम के मध्य में है। वियतनाम के एकीकरण के पहले यह देश को दो भागों में बांटती थी, यानी यह सत्रहवीं समांतर रेखा है, उत्तरी वियतनाम और दक्षिणी वियतनाम के मध्य में है। वियतनाम के एकीकरण के पहले ये देश को दो भागों में बांटती थी। नेक्स्ट है चौबीसवीं समांतर रेखा, और ये भारत और पाकिस्तान के मध्य में है। पाकिस्तान के अनुसार कच्छ क्षेत्र का यह रेखा सही निर्धारण करती है, लेकिन भारत इस रेखा को स्वीकार नहीं करता है।
नेक्स्ट रेखा है अड़तीसवीं समांतर रेखा। ये उत्तर कोरिया तथा दक्षिण कोरिया के मध्य में है। ये कोरिया को दो भागों में बांटती है, यानी अड़तीसवीं समांतर रेखा उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया के मध्य में है और ये रेखा जो है कोरिया को दो भागों में बांटती भी है। नेक्स्ट जो रेखा है वो है उनचासवीं समांतर रेखा की हम बात करने जा रहे हैं। ये अमेरिका तथा कनाडा के मध्य में है। अमेरिका तथा कनाडा को ये दो भागों में बांटती भी है। नेक्स्ट जो रेखा है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जो कई बार Exam में आ चुकी है, ये हिंडनबर्ग रेखा। ये जर्मनी तथा पोलैंड के बीच में है। वो प्रथम विश्व युद्ध में जर्मनी की सेना यहीं से वापस लौटी थी। तो इसमें से काफ़ी इंपॉर्टेंट एक तत्व निकल के आ रहा है, जो प्रथम विश्व युद्ध में जर्मनी की सेना यहीं से वापस लौटी थी और जो हिंडनबर्ग रेखा है वो जर्मनी तथा पोलैंड के बीच में है। नेक्स्ट रेखा ओडर-नास रेखा। ओडर-नास रेखा जो है वो जर्मनी तथा पोलैंड के बीच में पाई जाती है। ये द्वितीय विश्व युद्ध के बाद निर्धारित की गई। नेक्स्ट रेखा का नाम है मेगनाट रेखा। ये जर्मनी तथा फ्रांस देशों के मध्य में है और यहाँ जर्मनी के आक्रमण से बचाव के लिए फ्रांस ने यह रेखा बनाई थी। यानी जर्मनी के आक्रमण से बचाव के लिए फ्रांस ने यह रेखा बनाई थी, मेगिनॉट रेखा। और ये जर्मनी तथा फ्रांस के मध्य, तो ये जो रेखा है सबसे स्पेशल है क्योंकि ये बचाव के लिए बनाई गई थी। तो इसे हमें इसको सेव कर लेना बिल्कुल माइंड में कि जो मेघनाथ रेखा है वो बचाव के लिए जर्मनी के द्वारा बनाई, वो फ्रांस के लिए बना, फ्रांस के द्वारा बनाई गई थी जर्मनी से आक्रमण के डर से। नेक्स्ट लास्ट जो है रेखा का नाम है सीज फ्राइड रेखा। सीज फ्राइड रेखा जो है वो जर्मनी तथा फ्रांस के मध्य में है, वो जर्मनी ने यह रेखा बनाई थी। तो ये अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं से संबंधित वीडियो था, जो अंतर्राष्ट्रीय सीमाएं कहाँ कहाँ निर्धारित हो रही हैं, उनके मध्य में कौन सी लाइन है और उससे संबंधित जानकारी हमने दी जो हमारे पास उपलब्ध है। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा? अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें, जिससे उनको भी नई नई जानकारियाँ प्राप्त होती रहें।